वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल लर्निंग विडिग्निटी माई नेम इस गरी माई आज हम करेंगे क्लास 8 हिंदी एंसियारटी वसंत का पार्ट 10 काम चोर बड़ी देर वाद विवाद के बाद ये तैह हुआ कि सच मुझ नौकरों को निकाल दिया जाए आखिर ये मोटे मोटे किस काम के हैं यहां मोटे मोटे की बात हो रही है बच्चों की क्योंकि ये बच्चे जो हैं वो बिलकुल भी काम नहीं करते यहां तक की हिलकर पानी भी नहीं पीते इन्हें अपना काम खुद कराने की आदत होनी चाहिए और आखरी में कहा जाता है काम चोर कहीं के तुम लोग कुछ नहीं इतने सारे हो और सारा दिन उधम मचाने के सिवा कुछ नहीं करते और सच मुझ हमें खयाल आया कि हम आखिर काम क्यों नहीं करते हिल कर पानी तक भी नहीं पीते पानी पीने में हमारा क्या खर्च हो जाता है इसलिए हमने तुरन थिल कर उठे और पानी पीना शुरू किया हिलने में धक्के भी लग जाते हैं और हम किसी के दबैल तो हैं नहीं दबैल यानि दबने वाले नहीं तो कोई हमें धक्का दे दे और हम सह जाएं ऐसा कैसे हो सकता है लीजिए पानी के मटकों के साथ ही घमाशान युद्ध शुरू हो गया सुराईयां भी लोड़की और मटके भी और इस तरीके से हमारे कपड़े भीगे सो अलग यानि यहाँ पर भी सब तहसनेस कर दिया गया कोई भी काम बच्चों ने सही तरीके से नहीं किया यह भला क्या काम करेंगे अमा ने निश्य किया करेंगे कैसे नहीं देखो जी जो काम नहीं करेगा उसे रात का खाना हरगिस नहीं मिलेगा समझे यह लीजिए बिल्कुश शाही फर्मान जारी हो गया शाही फर्मान का मतलब राजा की आग्या यानि मा ने आदेश दिदिया कि अगर तुम लोग काम नहीं करोगे तो तुम लोगों को रात का भोजन नहीं मिलेगा हम कार्म करने को त्यार हो गए काम बताया जाए और हमने दुहाई दी क्योंकि रात को तो हमें भूग लगती इसलिए हम काम करने को त्यार हो गए बहुत से काम हैं जो तुम कर सकते हो मिसाल के लिए ये दरी कितनी मैली है आनम में कितना कूडा पड़ा है पेड़ों को पानी देना है और भाई मुफ्त में काम नहीं करवाया जाएगा आप सबको तनख्वा यानि सबको पैसे मिलेंगे अब्बा मिया ने कुछ काम बताए और दूसरे कामों का हवाला भी दिया माली को तनख्वा मिलती है अगर सारे बच्चे मिलकर पौदों में पानी डालें तो उन्हें भी मिलेगी इस पर अम्मा बोली एहें खुदा के लिए घर में बार आ जाएगी अम्मा ने याचना की याचना यानि विंती की कि इन्हें ये काम तो बिल्कुल ना दिया जाए ये लोग काम बिगार देंगे फिर भी तनख्वा के सपने देखते हुए हम लोग तो काम करने के लिए तुल गए हम लोग मान गए कि आज सो हम काम करके ही रहेंगे एक दिन फर्षी पर यानि फर्षी होती है जमीन एक दिन फर्षी दरी पर बहुत से बच्चे जुट गए और चारों ओर से कोने पकड़के जटकना शुरू कर दिया दरी में धूल भरी हुई थी और बच्चों ने सारे कोने पकड़कर उसकी धूल जाणना शुरू कर दी दो चार ने लकडियों से लेकर धुआधार पिटाये शुरू कर दी दरी भारी होती है इसे लकडियों से कूट कूट कर धूल को निकाला जाने लगा सारा घर धूल से भर गया खास्ते खास्ते बेदम हो गया यानि धूल से सबको खासी आने लगी सारी धूल दरी पर जो थी वो फर्श पर भी थी और अब तो सब के सर पर जम गई थी यानि उन लोगों ने इतनी जादा पटक दी थी कि धूल उड़कर सबके सर पर जा जमी थी नाखो और आखों में भी घुज गई थी अब सारे लोगों का हाल जो था वो बुरा हो गया था हम लोगों को तुरंत आंगन में निकाल दिया गया वहां हम लोगों ने फोरण जाड़ो देने का फैसला किया अब हम लोगों ने सोचा कि चलो गंदगी फैला दिये तो जाड़ो ही लगा दी जाए लेकिन जाड़ो तो एक थी और लगाने वाले इतने सारे तनख्वा के उमीदवार बहुत सारे इसलिए छड़बर में उस जाड़ो के टुकड़े टुकड़े कर दिये गए जितने सीके उतने हाथ अब जिसके हाथ में जितने सीके पड़ी वो उसने उल्टे सीधे हिसाब से मारना शुरू कर दी अमा ने सिर पीट लिया भाई ये बुज़ूर के काम करने दों तो इनसान काम करें क्योंकि लोगों ने मना करा कि बच्चों से कि या आपका काम नहीं है भाई या रहने दे हम खुदी कर लेंगे लेकिन उन्हें तो अब तन्खुआ चाहिए थी इसलिए हर को ही चाहता था कि हमें कोई काम मिले और हम काम करें काम करें तो तन्खुआ मिलेगी जब जरा-जरा सी बात पर टोकने लगे तो बस हो चुका काम अब उन्हें ये भी बुरा लग रहा कि बड़े हमें टोके भी नहीं असल में ज़ाड़ो गेने से पहले जरा-जरा सा पानी छड़क लेना चाहिए तो बच्चों को लगा कि मा लो थोड़ा-थोड़ा पानी छड़क लेंगे तो ज़ाड़ो लगाना असान हो जाएगा बस ये ख्याला आते ही तुरंत दरी पर पानी छड़क दिया गया एक तो वैसे ही वो धूल से अटी यानी भरी हुई थी पानी पड़ते ही सारी धूल कीचड़ बन गई सब आंगन से निकाल दिये गए तैह हुआ पेड़ों को पानी दिया जाए बस सारे घर की बाल्टियों को लेकर लोटे तसले भवने पती ले जो मिला उसे लूट लिया गया और जिन चीजों से भी वो पानी डाल सकते थे वो उन्होंने वहां से लूट ली लूट ली यानी वहां से उठा ली यहां तक की डोंगे, कटोरे और गिलास भी नहीं छोड़े अब सब लोग नल पर तूट पड़े यहां भी घमासान मची पहले एक दुसरे को धक्का लगा यहां तक की फूफियों की कमुक कमुक होती है एक फॉज की टुकडी बेजी गई यानी सब बड़े बड़े लोगों को बेजा गया कि बच्चों को अलग करो फोज मैदान में हत्यार फेक कर पीट दिखा दी गई और वहाँ पर भी अब सब ने अपने अपने हत्यार छोड़ दिये और सब को अलग कर दिया गया इस धीगा मस्ती में कुछ बच्चे कीचर से लटपत हो गए जिन्हें नहला कर कपड़े बदलवाने के लिए नौकरों की वर्तमान संख्या काफी नहीं थी धीगा मुष्टी यानि जो धक्का मुकी हुई थी उसमें कीचर से लटपत हो गएते बच्चे और इतने जादा गंदे हो गएते कि नौकरों से कहना पड़ा कि भाई इन्हें नहला दूला के सही करो लेकिन उस समय जितनी भी संख्या थी नौकरों की वो कम पड़ गई ना पेड़ों की देखभाल हमसे हो सकती थी बच्चों ने ये तैय कर लिया कि सफाई का काम या पेड़ों में देखभाल करने का काम हमारा नहीं है तो फिर कम से कम मुर्गियों को ही बंद कर दें जो बुर्गिया बाहर है उनको हम दड़बे में ले जाएं दड़बा होता है जहां मुर्गियों को रखा जाता है बस शाम को बास छड़ी हाथ में पकड़ी और मुर्गियों को हाकने लगे चल दड़बे चल दड़बे यानि अब चलो अपने घर की अंदर चलो पर साहब मुर्गियों को भी हमारे फिरुत किसी ने भड़का रखा था उट पटांग से इधर उधर कूदने लगी दो मुर्गियां खीर के प्याले में जिन पर आया चांदी का वर्क लगा रही थी दोड़ती फड़़ाती हुई निकल गई दो मुर्गियां खीर के प्यालों में गिरी तो खीर भी जो थी वो सब गिर गई थी तुफान गुजरने के बाद पता चला कि प्याले खाली हैं सारी खीर दीदी की कामदानी डुपटे पर जा गिरी थी उनका कामदानी डुपटा जो था वो खराब हो गया और थोड़ा सा उनके सिर पर भी चली गई एक बड़ा सा मुर्गा अम्मा के खुले हुए पान दान में खूद पड़ा कथे चूने से लुथडे और पंचें पे सान कर वो नानी की सफेद दूज जैसी चादर पर चापे मारते हुए निकल गया मुर्गे को क्या पता कि सफेद चादर पर क्या होगा इसलिए उसके भी पैर जो थे कथे चूने में संगे और फिर वो चादरों पर चापे मारता हुआ वहाँ से चला गया एक मुर्गी दाल की पतीली में छपाक मारकर भागी यानि जो दाल जिस बरतन में पक रही थी उसमें गिरी और सीधे जाकर मोरी में मोरी होती है नाली उसमें तेजी से जाकर फिसल गई जिससे सारा का सारा खीचर जो था वो मौसी के मूँ पर आ पड़ा इधर सारी मुर्गियां बे नकेल का उट बनी चारों तरफ दोड़ रही थी बे नकेल होता है जिन पशों के नाक में नकेल लगाई जाती है नाक में पहनाई जाने वाली रसी होती है और जब उनके नकेल नहीं लगी होती है तो वो बे नकेल होती है और वो इधर उदर अपने मर्जी से घूम रही होती है एक भी दड़बे में जाने को तयार नहीं थी दड़बा होता है मैंने अभी आपको बताया जहां पर मुर्गियों को रखा जाता है मुर्गियों का जो घर होता है उसे हम दड़बा कहते है इधर किसी को सूजा, यानि कुछ बच्चे जो दूसरी तरफ ते, उन्हें सूजा कि भेड आई हुई है, भेडें जिनसे हम उन निकालते हैं, उन्हें हम भेडें कहते है, तो लाओ हाथो हाथ उनी को दाना खिला दिया जाए, दिन भर की भूकी भेडें सूप को देखकर सब की सब सूप की तरफ जप्टी लश्टम पश्टम तक्तों पर चड़ गई और भेरचाल मशूर है आपने सुना होगा कि भेरचाल में लोग एक दूसरे के पीछे चलने लगते हैं बगर सोच समझे उनकी नजर तो बस दाने पर जमी हुई थी पलंगों को फांग रही थी बरत कर बड़ी दीदी मुगलानी बुआ को कुछ बता रही थी यानि जो लोग काम कर रहे थे डुपटे पर सजा रहे थे उसे भेरें बहुत नी संकोच उसको रौंदती हुई वहां से दोड़ गई और सब उन्होंने नुक्सान कर दिया जब तुफान गुजर चुका था तो ऐसा लगा जैसे जर्मनी की सेना टैंको और बंबारों सहित उधर से छापा मार कर गुजर रही हो जहां जहां से सूप गुजरा भेर शिकारी कुत्तों की तरह गंद सूमती हुई हमला करती निकलती चली जा रही थी हजमन मा एक पलंग पर डुपटे से मूधा के सो रही थ उन पर से जो भेडें दोड़ी तो ना जाने सपने में किन महलों की सैर कर रही थी डुपटे में उलची हुई बोली मारो मारो छोडो ने चीखने लगी इतने में भेडें सूप को भूल कर तरकारी वाली की टोकरी पटूट पड़ी वह दालन में बैठी दालन होता है आंग दालन में बैठी मटर की फलियां तोल कर रसोईये को दे रही थी यानि जो सबजी वाली आई थी वो मटर तोल रही थी अपने तराजू में और रसोईये को दे रही थी लेकिन वहाँ पर भी भेडों ने उनके नाक में दम कर दिया वह अपनी तरकारी के बचाव करने के लि उनकी कि उनको चोट नहीं लगती बिल्कुल यह समझ कर आप उससे मजाग कर रहे हैं यह आप पर चड़ बैठेंगी थोड़ी सी देर ही भीडों की तरकारी छिलकों समेथ पेट के अंदर चली गई यानि भीडों ने सारी के सारी सब्जी जो थी वह खाली थी इधर यह प्रे का खाना नहीं मिलेगा वे चार भैसों के दूद दूने में जुट गए दुली बे दुली बाल्टी उठा कर ले आए और आठ हाथ चार थनों पर पिल पड़े यानि जो चार भैसे थी उनके जो आठ हाथ मतलब सब बच्चों के दो-दो हाथ थे और उन्होंने दूद दू फिर तो काबू कर लिया जाएगा और दूद दू लिया जाएगा बस जूले की रसी से उतार कर भैसों को बान दिया गया पिछले दो पैर जो थे चाचा जी की चार पाई से बान दिये गए और अगले दो पैरों को बानने की कोशिश जारी थी लेकिन भैस जो थी वो चुक साथ में भूचाल भी आया हुआ है फिर जल्दी से उन्हें असली बात पता चल गई कि यह कोई आंधी तुफान या फिर कोई सपना नहीं हकीकत है फिर जल्दी से जब बात पता लगी तो वह पलंग से दोनों पट्टियों को पकड़े बच्चों को छोड़ देने वाला बु यहां बड़ा मज़ा आ रहा था बैस भागी जा रही थी और पीछे पीछे चार पाई और उस पर बैठे हुए थे चाचा जी ओहो एक भूल हो गई यानि बच्चडा तो खोला ही नहीं इसलिए जाकर बच्चडे को भी खोल दिया गया तीर निशाने पर बैठा और बच्चडा हुआ बच्चडा जो था ततकाल दूद पीने में जुट गया दूने वाले ग्लास कटोरे लेकर लपके क्योंकि बाल्टी तो छपाक होकर गोबर में जागिरी थी और सन गई थी बच्चडा फिर बागी हो गया उसने कहा तुम मेरी मा का दूद कैसे पी सकते हो तो कुछ दूद जमीन पर और कुछ कपणों पर गिरा दो चार धार जो थी गिलास कटोरे में आई भी लेकिन बाकी जो था सारा का सारा बच्चडा पी गया यह सब कुछ कुछ ही मिन्टों में हो गया घर में तूफान उट खड़ा हुआ ऐसा लगता था कि सारे घर में मु पाइटियां लोटे कटोरे और बच्चे थे बच्चे बाहर किये गए मुर्गियां बांग से हकाई गई और उन्हें भी बाहर किया गया मातम सा मनाती तरकारी वाली के आसु पोछे गए यानि जो तरकारी वाली की सारी की सारी तरकारी भीडों ने खा ले थी वो मातम यान से चुनौती मिल गई थी अब अबबा विचारे क्या करते उन्होंने सब को कटार में यानि लाइन से खड़ा किया और पूरी बटेलियन यानि पूरी की पूरी जो फॉर्ज थी उसको कोर्ट मार्शल कर दिया बटेलियन होती है पल्टन और कोर्ट मार्शल होता है फॉर्जी अदालत में सजा जो सुना दी जाती है उसे का जाता है कोर्ट मार्शल अगर किसी बच्चे ने घर के किसी भी चीज़ को हाथ लगाया तो बस रात का खाना बंद हो जाएगा यह लिजिए इन्हें किसी करवट शांती नहीं हम लोगों उन्हें भी निश्चे कर लिया कि आप चाहे कुछ भी हो जाए अब तो हम लोग हिल कर पानी भी नहीं पिए कहानी तो बहुत ही मज़ेदार थी चलिए इसके प्रश्न उत्तर देख लेते हैं कहानी से कहानी में मोटे मोटे किस काम के हैं किन के बारे में और क्यों कहा गया है तो उत्तर है कहानी में मोटे मोटे किस काम के हैं ये बात बच्चों के बारे में कही गई है क्योंकि वे घर के काम काद में जरासी भी मदद नहीं करते और दिन भर खेलते कोटते रहते हैं प्रश्ने 2, बच्चों ने उधम मचाने के कारण घर की क्या दूरदर्शा होई? बच्चों ने उधम मचाने के कारण जो घर की सारी विवस्था थी, वो खराब हो गई मटके सुराही इधर उधर लुड़क गए घर के सारे बरतंग अस्तिवेस्त हो गए पशू पक्षी इधर उधर भागने लगे घर में धूल, मिट्टी, कीचर जैसी चीज़ें फैल गई मटर की सब्जी बनने से पहले ही भेडें खा गई और मुर्गे मुर्गियां के कारण जो था वो सारे के सारे कपड़े फट गए थे, गंदे हो गए थे प्रशन तीन, या तो बच्चा राज कायम कर लो या फिर मुझे ही रख लो अम्मा ने ये कब कहा और इसका परिणाम क्या हुआ तो उत्तर है, अम्मा ने बच्चों के द्वारा किये गए घर की हालत को देख कर ऐसा कहा था क्योंकि उन्होंने घर की हालत तैसनैस कर दी थी जब पिता जी ने बच्चों को घर के काम काज करने के लिए हाथ बटाने को बोला, तो उन्होंने इसके विपरीद पूरे घर को तहसनेस कर दिया चारों तरफ सामान बिखरा दिया स्पशो पक्षियों को घर में गुसा दिया और इसका परिणाम यह हुआ कि काम करने की बजाए उन्होंने घर काम कई गुना बढ़ा दिया अम्मा जिससे बहुत परिशान हो गई उन्होंने पिता जी से साफ साफ कह दिया कि या तो घर में बच्चों को रख लो या फिर मैं माईक के जा रही हूँ इसका परिणाम यह हुआ कि पिता जी ने घर की किसी भी चीज में बच्चों को हाथ लगाने से मना कर दिया और सजा के तौर पर यह कहा कि अगर उन्होंने किसी भी चीज को हाथ लगाया तो वो राता खाना उन्हें नहीं देंगे प्रश्न चार कामचोर कहानी क्या संदेश देती है तो उत्तर है यह एक हाथ से प्रदान कहानी है और यह कहानी हमें ये संदेश देती है कि हमें बच्चों से उनके सुभाव के अनुसार, उनकी उम्र और रुची को ध्यान में रखते हुए काम देने चाहिए जिससे वे जो हैं बच्चपन में रच्चनात्मक कार्यों में लगन लगाएं, रुची लगाएं उनके उपर हमें बड़ों की जिम्मेदारी नहीं तोपनी चाहिए इससे उनका बच्चपन कुचल जाता है हमें बड़े होने के नाते उन्हें सही दिशा प्रदान करनी चाहिए प्रश्न पांच, क्या बच्चों ने उचित निर्ने लिया कि अब चाहे कुछ भी हो जाये हिलकर पानी नहीं पियेंगे उत्तर, बच्चों के द्वारा लिये गया ये निर्ने बिल्कुल भी उचित नहीं था क्योंकि पानी भी ना पीना ये निश्चे करने से उन्होंने ये बताया कि वो और भी कामचोर है उन्हें काम तो करना चाहिए पर समझदारी के साथ और वो काम करने चाहिए जो वो कर सकते हो उन्हें अपने खाली समय का सदूपयोग करना चाहिए रशनात्मक कार्यों में मन लगाना चाहिए और पूरे परिवार वालों को सयोग देना चाहिए तो ये प्रशनुत्तर हो गए आपको कैसे लगे कमें शेक्षिन में में मेंशन करिए और पसंद आया तो लाइक का बटन जरुर दबाईए थैंक यू पसंद आया हो तो लाइक करें शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करें